Sony Meals में आपका स्वागत है। आज बनाने जा रहे हैं आलू पराठा। आलू पराठा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आलू को छील लिया है, अच्छे से धो लिए हैं और इसे कुकर में डालकर थोड़ा सा पानी डाल के इसे उबाल लेंगे। मैंने यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर दो सीटी लगाकर और जब तक कुकर का गैस ना निकले तब तक आलू को नहीं निकालना है। गैस निकल जाए तो आलू को निकाल कर और मैसर से मैश कर देंगे। आलू को गिलास से भी मैश कर सकते हैं, उसके नीचे तल्ले से या हाथों से भी आप मैश कर सकते हैं। आलू को छील के डालने से छीलने का झंझट नहीं रहता है। आलू बड़े साइज़ का है तो उसे छील कर धो लेंगे और काट लेंगे छोटे छोटे टुकड़े पीस में और उसे कुकर में डालकर और उसे उबाल लेंगे। मैंने यहाँ पर एक बड़े साइज़ का प्याज लिए हैं जो बारीक काट के और इसमें डाल देंगे। बारीक कटा हुआ चार पाँच हरी मिर्च, चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा जवाइन को हाथ पर रगड़ कर और उसे भी डाल देंगे, उससे खुशबू बहुत अच्छा आता है। अब इसमें जीरा डालेंगे एक चम्मच, काली मिर्च एक चम्मच और धनिया पत्ता डालकर और आटा डाल देंगे। आटा और आलू अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच घी डाल देंगे। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब इसमें दो चम्मच लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। एक चम्मच आदि का पेस्ट डाल देंगे। सारे सामग्री को अच्छे से मिला लेना है। आटा और आलू अपने अनुसार कितना आपको बनाना है उसके हिसाब से आप ले सकते हैं। इसमें पानी बहुत कम लगता है, ना के बराबर लगता है। देखिए आप इसमें हाथों से देखिए एकदम एकदम बस इतना ही पानी का इसमें ज़रूरत है। पहले बिल्कुल पानी नहीं डालना है, हाथों से मिला लेंगे। जब ज़रूरत पड़े तब थोड़ा सा डालें, वरना ज़रूरत नहीं पड़े तो मत डालें। और हाथों से दाब दाब कर इसे आटे को गूँथ लेना है। जितने अच्छे से दाब दाब कर गूँथेंगे आटा को उतने आलू पराठा सॉफ्ट बनेगा। जब ये छोटे बच्चे के लिए बना रहे हो तो उसमें तीखा कम डालें या ना डालें। इसे डायरेक्ट भी बना सकते हैं या इसे दो से तीन मिनट तक रख दें। मुझे जल्दी है इसलिए मैं इसे डायरेक्ट बना रही हूँ। अब एक लोइया लेंगे और उसे इस तरह से हाथों से गोल करेंगे। चकला पर भी इसे गोला कर सकते हैं। गोला होने के बाद इसे सूखे आटे में उलट पुलट कर और इसे इस तरीक़ा से हाथों से चकला बनाएंगे।
और चकला बनाने के बाद फिर इसे सूखे आटे में उलट पुलट कर लेंगे, ले लेंगे और इसे बेल लेना है। ज़रूरत पड़े तो फिर इसे सूखे आटे में भी लगाकर और बेल सकते हैं। तवा पर डालते वक्त नहीं दिखा पाए थे, वीडियो ऑफ हो चुका था। इस तरह से हाथों से हिलाते डुलाते रहेंगे डालने के बाद। अब इसे पलट देंगे। जो ये ब्राउन ब्राउन हल्के हल्के हुए हैं, इस तरह होने के बाद ही आप पलटें। वैसा ही इधर से भी इसे हिलाते डुलाते रहेंगे क्योंकि चारों तरफ जो है इसे अच्छे से पक जाएगा। और फ्लेम को मीडियम रखे हैं, ज़रूरत पड़ने पर लो भी कर सकते हैं। और इस तरह हाथों से उठाकर एक बार देख लेंगे। अभी नहीं हुआ था, अब हो चुका है। देखिए इस तरह के ज़्यादा मात्रा में हो जाएंगे ब्राउन कलर के, तब इसे पलट देना है। और अब इस पर घी लगा देंगे। घी को पूरे में Aloo Paratha में लगाना है। अब इसे पलट लेंगे और दूसरे साइड से भी इसे पूरे पराठा पर लगा लेना है घी। अब फिर से इसे Aloo Paratha को पलट देंगे और जो छोलनी है उसे इस तरह से किनारे किनारे को दाब लेना है, इसलिए कि पराठा थोड़ा सा मोटा होता है और अच्छे से पक जाएगा। Aloo Paratha तैयार हो चुका है। देखिए इस साइड से भी पक चुका है। अब इसे तवा से उतार लेंगे। जो बच्चे जॉब में रहते हैं और वे झटपट ये रेसिपी बना सकते हैं और बहुत ही सॉफ्ट बनता है ये Aloo Paratha और तुरंत में ही बन जाता है। वैसे तो ये पराठा छोटे बड़े सभी के लिए है और बहुत ही सॉफ्ट रहता है। सारे पराठा बन के तैयार हो चुका है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और subscribe करें।